दोस्व अफगानिस्तान और शिलंका की टीम के बीच में खेले चारे सुपर फोर के पहले ही मैच में अंतिम पलो में राशिद खान और राजबकसा के बीच में ऐसी लड़ाई हो गई के मुकाबले को रोकना पा गया अंपायर को बीच में आना पढ़ गया वरना हाथ अपाई भी हो जकती थी ये पूरो वग्ग के दोस्व पारी के सत्र में उवरका है गानिस्तान की टीम के द्वारा दिये गए 116 के लक्षे को चेस करने के शिलंका बहुत पास पहुँच गई थी इसी बीस दोस्तों गुनत हलिका ने राशिद खान को भी चौका जड़ दिया लेकिन उन्हें अब शब्द कहने की गलती कर दी पसफर क्या होना था राशिद खान कौन सा चुप बैठे वो भी गुनत हलिका के पास चले गए और सीधे तोर पर ना सिरफ उन्हें जबान से जवाब दिया बलकि हाथ का इशारे से भी समझा दिया कि कोई भी हरकत करी तो तगड़ा पलटवार होगा और दोस्तों राशिद खान ने पलटवार किया भी इस ओवर की चौती गेंद पर दुनत हलिका को क्लीन बोल्ट करके लेकिन इसमें कौन सा ही और गलत था नीचे कमेंट करके जरूर बताएगा